चौथा प्रश्न है कि पार्टिकल पर z दिशा के साथ साथ मैग्नेटिक फील्ड काम करती है और इसमें आपको दिए गए हैमिल्टनियन ऑपरेटर के साथ कुछ एनर्जी है, जबकि E बटा एम सी गुणा बी एस जेड, जहां बी मैग्नेटिक फील्ड है और यह z दिशा के साथ साथ है, और इसे हम पहले ओमेगा की टर्म्स में लिखेंगे। तो ओमेगा है ई बी बटा दो एम सी। तो यहाँ मैं लिखूंगी ओमेगा एस जेड, जबकि ओमेगा ई बी बटा एम सी है। ओमेगा की टर्म्स में हैमिल्टनियन ऑपरेटर और एस जेड जेड कंपोनेंट के साथ साथ पॉलीस्पिन ऑपरेटर है। आप इस एस जेड को लिख सकते हैं पॉलीस्पिन ऑपरेटर की टर्म्स में जेड दिशा के साथ। तो एस जेड है एच क्रॉस वाई दो सिग्मा। यह भी है, हम सब जानते हैं। अब हम यह लिखकर या मानकर शुरू करेंगे कि केट शून्य और केट एक क्या एस जेड के आइगन केट या आइगन आधार एस जेड के आइगन आधार हैं। और मेरे ख्याल से लेक्चर में शून्य को प्लस के तौर पर डिनोट किया गया था और एक को माइनस के तौर पर। तो यहाँ शून्य इंगित करता है एक शून्य स्टेट या शून्य एक स्टेट और इंगित करता है एक शून्य स्टेट।
तो हम डिनोट करते हैं प्लस और माइनस केट की बजाय मैं इसे शून्य निर्दिष्ट करती हूँ और कृपया भ्रमित ना हो। Unitary time evolution operator है, मैं इसे लिखूंगी यू टी टी नॉट. तो टाइम का इवोल्यूशन टी से इक्वल टी नॉट है। इसे लिखते हैं e raised to minus I H operator Hamiltonian operator T minus T naught बटा एच क्रॉस। और हमें पता है हैमिल्टनियन ऑपरेटर की फॉर्म क्या है। यह omega S Z e raised to minus I S Z है गुना ओमेगा बटा एच क्रॉस गुना factor T minus T naught जो यहाँ है। यह सीधी नोटेशन में होगा, हम लिख सकते हैं एस जेड या यह exponent omega T minus T naught बटा एच क्रॉस केट शून्य शून्य plus e raised to I omega के तौर पर टी माइनस टी नॉट बटा एच क्रॉस केट एक एक। याद रखें केट शून्य एक आइगन वैल्यू शून्य और एक के साथ एस जेड के आइगन आधार हैं। आइगन वैल्यू ये आइगन केट है। यहाँ हमारे पास होगा e raised to minus I omega t minus T naught ket एक और एक और केट एस जेड आधार की टर्म्स में। इस एक्सपोनेंट को आप दोबारा लिख सकते हैं।
आइगन वैल्यू एक और माइनस, माफ करना, एक और माइनस, क्या मैंने कोई गलती की? यहाँ exponent e raised to i theta, आप इसे लिख सकते हैं cos theta plus i sine theta. मैं पहली टर्म लिखती हूँ cos omega t minus t naught बटा एच क्रॉस और केट फॉर्म इसकी पहली टर्म और इसकी पहली टर्म मुझे देगी, क्योंकि फिर से मेरे पास है cos theta यानी cos omega minus t naught बटा h cross plus e raised to minus i theta मुझे minus i sine omega t minus t naught देगा, सही है, बटा एच क्रॉस गुना शून्य शून्य माइनस एक एक। पहली टर्म मुझे देगी माइनस आई साइन थीटा गुना यह प्लस आई साइन थीटा, यह माइनस होगा। तो आगे हम क्या करते हैं? टी का यू टी नॉट होगा। हम इसे दोबारा लिख सकते हैं cos omega t minus t naught बटा एच क्रॉस गुणा यूनिटरी ऑपरेटर या identity operator minus i sine omega t minus t naught बटा एच क्रॉस। हमें गुणा की टर्म्स में यह मिलता है। यह सबसे बड़े आइडेंटिटी ऑपरेटर को डिनोट करेगा, लेकिन यह एस जेड को एस जेड आधार में डिनोट करेगा। मेरे पास होगा एक और माइनस एक एस जेड। आप जानते हैं एक शून्य शून्य माइनस एक बार एस जेड के आधारों पर आइगन की टर्म्स में आपको प्राप्त होता है एस जेड।
अब यहाँ बस ध्यान दें कि अगर आप मानते हैं ओमेगा ई बी बटा दो एम सी एच क्रॉस है, फिर आप प्राप्त करेंगे तो फिर यह असल में T minus T naught cos omega t minus T naught बटा दो बन जाएगा। या बल्कि आपको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा क्योंकि आई को डिनोमिनेटर गुना identity operator minus I sine omega t minus T naught दो से विभाजित होना चाहिए। अगर हम ओमेगा को दो बटा ई बटा एम सी एच क्रॉस लिखना शुरू कर देते हैं तो हमें यह परिणाम प्राप्त होता है, लेकिन हमने इसे शुरू किया था ओमेगा को ई बी बटा एम सी लिखकर ताकि आपको यह परिणाम मिले। यही तरीका है जिससे आप ओमेगा को परिभाषित करते हैं, हमें वही परिणाम मिलेगा। ठीक है, यहाँ मुझे लिखना है सिग्मा जेड। यहाँ भी मेरे पास एक सिग्मा जेड या एस जेड टर्म है। यहाँ यह था एस जेड टर्म्स में, माफ करना, यह है सिग्मा जेड। हमने यहाँ अपने एक्सप्रेशन में शामिल किया है एस जेड। यूनिटरी ऑपरेटर को आइडेंटिटी कॉस थीटा के कॉस की टर्म्स में अभिव्यक्त किया जा सकता है। मैं इस पूरी टर्म को थीटा कह सकती हूँ, तो कॉस थीटा गुना identity operator minus I sigma Z sine theta. चलिए पांचवें प्रश्न की ओर चलते हैं। ठीक है, पांचवा प्रश्न आधारित है orbital angular momentum operator L X और एल जेड।
पर अब हम पहले ही देख चुके हैं। पहले ट्यूटोरियल से हम कैलकुलेट कर रहे हैं हम आइगन वैल्यूज और eigen function, wave function calculate करने की कोशिश कर रहे हैं। आप यह संगणना खुद कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको कुछ संकेत देती हूँ। पहला भाग है मेजरमेंट क्या है, एल जेड की मेजरमेंट के संभावित परिणाम क्या हैं जो आपसे पूछा गया है, और आपको एल जेड के आधार की टर्म्स में एल एक्स की नॉर्मलाइज्ड आइगन स्टेट निकालनी है। और तीसरा भाग है अगर पार्टिकल एल जेड स्टेट में है और एल एक्स को उसी स्टेट में मापा जाता है, हमें मिलने वाले संभावित परिणाम क्या है। एल एक्स आपको दिया गया है और एल जेड ऑपरेटर आपको दिया गया है। एल एक्स और एल जेड से आप देख सकते हैं कि एल जेड की आइगन वैल्यूज हैं एक शून्य माइनस एक। ये तीन आइगन वैल्यूज हैं और इसके अनुरूप आइगन केट या ऑपरेटर वेक्टर होंगे। मैं इसे प्लस शून्य और माइनस के तौर पर डिनोट करूंगी। यहाँ प्लस है एक शून्य शून्य। यह मानक आधार है और माइनस यह है। तो एल जेड की आइगन स्टेट है एक शून्य माइनस एक और आइगन वैल्यूज एक शून्य माइनस और आइगन स्टेट है प्लस शून्य और माइनस। अब इससे आप कैलकुलेट करने की कोशिश कर सकते हैं एल एक्स की आइगन वैल्यूज क्या है। एल एक्स की आइगन वैल्यूज भी एक माइनस एक है। इसकी जांच करना आसान है। ठीक है, इसकी जांच करना आसान है। और अब हमें लिखना है, मैं इसे कहती हूँ आइगन वैल्यू और आइगन वेक्टर या आइगन केट वैल्यूज। ठीक है, तो कोई भ्रम नहीं है। आइगन केट, मैं इसे एक्स सबस्क्रिप्ट के साथ प्लस केट, एक्स सबस्क्रिप्ट के साथ शून्य और माइनस डिनोट करती हूँ। अब आपको निकालना है प्लस एक्स का आइगन केट।
प्लस शून्य और माइनस के टर्म्स में, जो z आधार में है। जब एक बार आप इसे कर लेते हैं, आप आइगन वेक्टर या LZ की संभावित मेजरमेंट कैलकुलेट कर पाएंगे। हमने देख लिया है ये संभावित मेजरमेंट है, यानी यह आइगन वैल्यूज ले सकता है एक शून्य माइनस एक और उसके अनुरूप आइगन केट LZ के लिए हमें निकालनी है ताकि हम नॉर्मलाइज्ड आइगन केट LZ आधार में LX में LZ लिख सकें। मैं आपको एक संकेत दे सकती हूँ कि अगर आप कैलकुलेट करना चाहते हैं x आधार में केट प्लस टर्म्स में केट प्लस शून्य और माइनस ये है LZ के आइगन आधार। LZ की टर्म्स में अगर आप कैलकुलेट करना चाहते हैं तो हम इनकी एक लीनियर कॉम्बिनेशन लिखते हैं ताकि L plus तो LX LZ के आइगन आधार की लीनियर कॉम्बिनेशन की टर्म्स में आइगन केट प्लस x के तौर पर। अब आप ये कोएफिशिएंट a, b और c कैसे प्राप्त करेंगे? आप बस एनर्जी आइगन वैल्यू इक्वेशन इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी HI आपके पास LX plus equal है आइगन वैल्यू के मान लें लैम्डा प्लस एक x प्लस x के और आप नॉर्मलाइजेशन कंडीशन इस्तेमाल करेंगे और आप जानते हैं कि प्लस शून्य और माइनस केट ऑर्थोगोनल हैं। नॉर्मलाइजेशन कंडीशन है a square plus b square c square के इक्वल और पहला भाग आप बस LX के लिए सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं। लैम्डा एक की वैल्यू सब्स्टिट्यूट करें जो आइगन वैल्यू है। मान ले अगर आप एक को आइगन वैल्यू लेकर शुरू करते हैं और बस प्लस एक्स को ए, बी और सी लिखते हैं और देखें आपको क्या मिलता है। तो मुझे प्राप्त हुआ है x आधार में प्लस केट।
यह होगा एक बटा दो। मेरे पास है प्लस प्लस रूट दो केट शून्य plus ket minus minus ket देता है हाफ एक प्लस हाफ केट एक केट प्लस माइनस दो का स्क्वायर रूट केट शून्य प्लस केट माइनस। और तीसरा है एक बटा रूट दो ket plus minus ket minus. तो यह परिणाम पाने के लिए संकेत इस्तेमाल करें। आप इसे प्लस माइनस और साथ ही केट शून्य के लिए भी करेंगे और इसके अनुरूप कोएफिशिएंट ए बी और सी प्राप्त करेंगे और फिर आप परिणाम लिखते हैं। तो यह आसान था। यह पिछले प्रश्न का भाग भी था। और आखिरी भाग में अगर पार्टिकल एल जेड स्टेट में है, जो एल जेड एक स्टेट है और एल एक्स को उस स्टेट में मापा जाता है, प्रोबेबिलिटी क्या है तो फिर से आपको पता होना चाहिए। ये किट क्या है? एक्स आधार में प्लस माइनस और शून्य, और आपको किट कैलकुलेट करनी है। प्लस पर ये किट, मैं यहाँ यही कहने की कोशिश कर रही हूँ, यह संभावित परिणाम है मेजरमेंट के लिए। ये है एक शून्य माइनस एक प्रोबेबिलिटीज के साथ। क्या प्रोबेबिलिटी होगी तो एल जेड पर प्लस एक्स स्टेट एक में है।
जो आइगन केट प्लस के अनुरूप होगा। हमें स्टेट एल जेड इक्वल एक पर मेजरमेंट की प्रोबेबिलिटी निकालनी है। यह मुझे एक बटा चार देगा। आप इसे कर सकते हैं। हमने पहले ही एल जेड और साथ ही एल एक्स आधार में आइगन के प्लस, माइनस और शून्य प्राप्त कर लिया है। उस जानकारी का इस्तेमाल करके आप प्लस के लिए परिणाम कैलकुलेट कर सकते हैं। आपके पास माइनस के लिए एक बटा चार है, प्रोबेबिलिटी फिर से एक बटा चार है और एल जेड पर केट शून्य के लिए एल जेड एक के इक्वल है, सीधा हाफ है। आप कोएफिशिएंट से ही परिणाम निकाल सकते हैं। तो इन अभ्यासों के साथ यही रुकते हैं। आप ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम ऑपरेटर पर और अभ्यास भी कर सकते हैं। इन ऑपरेटर की संगणना पर L X L Y L Z L Y plus जैसे स्फेरिकल हार्मोनिक्स पर एल और एम एल की वाई कॉम्बिनेशन पर, और आप उन प्रश्नों को खुद करने का प्रयास कर सकते हैं।